दोस्तों नमस्कार, Profit Guru channel में ही एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आपने जैसे कि टाइटल देखा कि TATA का TCS जो अब बायबैक देने जा रहा है अपने शेयर होल्डर को, अब बायबैक देगा तो दोस्तों बहुत अच्छी न्यूज़ आ गई है। तो यहाँ पर दोस्तों एक प्रॉब्लम भी आती है सामने, ठीक है। देखिए न्यूज़ अच्छी है, कोई दिक्कत नहीं है, स्टॉक ऐसा भागेगा, अनएक्सपेक्टेड मूवमेंट करेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक दिक्कत भी आ जाती है, कुछ ऐसी दिक्कत आती है जिससे दोस्तों आपको भारी भरकम लॉस भी होता है। तो वो क्या है दोस्तों, मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। मतलब इस बायबैक में हम अप्लाई करें या ना करें, ये चीज़ सबसे बड़ी आप लोगों के सामने है। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज़ मैं आपको बोलने वाला हूं, अगर आपने चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे हम आप लोगों के लिए इसी प्रकार के बेहतरीन अपडेट लाते रहते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम TCS का आज का परफॉर्मेंस देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए TCS जो IT company की बेस्ट कंपनी है, मतलब अपने देश की बोल दीजिए, और ग्लोबली मार्केट में भी इसका काफ़ी अच्छा नंबर आता है, या सेकंड या थर्ड नंबर पे ये कंपनी आती है ग्लोबली में, IT company, ठीक है, जिसका मार्केट कैप भी बहुत अच्छा है, लार्ज कैप कंपनी है, जितनी बड़ाई करो उतनी इस कंपनी की कम है, ठीक है। अब देखिए आज सवा परसेंट की तेजी के साथ अड़तीस सौ अट्ठावन रुपये पे क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज क्या था, अड़तीस सौ सात रुपये, गैप ऑफ ओपनिंग लिया अड़तीस सौ बीस, हाई लगाया अड़तीस सौ चौंसठ और नो लगाया सैंतीस सौ छियानवे रुपये, ठीक है। उसी के साथ साथ वॉल्यूम की कंडीशन देखिए चौबीस लाख साठ हजार क्वांटिटी का है। बावन बिग के हाई पे नजर डालिए और बावन बिग के लो पे नजर डालिए, बावन बिग के हाई के काफी करीब ये ट्रेड कर रहा है। एक दिन में ये इतना बड़ा मोमेंटम दे सकता है कि नया बावन बिग का हाई टेस्ट का हो जाए। देखिए डिलीवरी पैटर्न देखते हैं, लगभग इकसठ परसेंट का, इकसठ परसेंट का डिलीवरी पैटर्न है। कंपनी इंफॉर्मेशन की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पर डिविडेंड भी बहुत अच्छा देती है, शेयर होल्डिंग पैटर्न भी सब अगर देखा जाए तो सब ठीक है। अब यहां पर देखिए बारह JANUARY को कंपनी क्या कर रही है, फाइनेंशियल रिजल्ट भी शो कर रही है और डिविडेंड भी दे रही है। और उस दिन ही बोर्ड की मीटिंग है, बोर्ड के सामने क्या रखा जाएगा, प्रपोजल रखा जाएगा दोस्तों बायबैक से रिलेटेड। अगर ये बायबैक के लिए अप्रूवल आ जाता है तो फिर देखिए शेयर होल्डर की कितनी जोरदार लॉटरी लगने वाली है। ये ऑफिशियली पीडीएफ के फॉर्म में भी आया है, चलो वो भी दिखाई देता हूं मैं आपको। तो यहां पर आप देख सकते हो TCS का पीडीएफ है, अपडेट देखिए सात JANUARY आज ही का है, ठीक है। सब्जेक्ट में क्या है, proposal of buyback of equity share of company, मतलब ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने ठीक है ये प्रपोजल रखा है दोस्तों इक्विटी शेयर से रिलेटेड। किसमें, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने रखा है बोर्ड के सामने। बोर्ड में दोस्तों बड़े-बड़े इन्वेस्टर भी होते हैं, इंडिविजुअल इन्वेस्टर होता है, ठीक है, और डीआईआई में जो बड़े-बड़े स्टेक लेके बैठे रहते हैं उनके सामने रखा जाता है, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये कि जो कंपनी बायबैक दे रही है, मतलब ये समझ लीजिए कि कंपनी बहुत बढ़िया है, ठीक है, ये तो कोई दो राय नहीं है। और बढ़िया कंपनी तभी तो यहाँ पर क्या देती है, बायबैक देती है। अब ये कंपनी अब बायबैक क्यों देती है, बायबैक से दोस्तों एक ही पॉइंट सामने आता है, बोनस देने के लिए, ठीक है। कि अगर मान लीजिए अगर ये इनको बोनस देना है तो ये शेयर कहाँ से लाएंगे, शेयर तो एक बार जो मार्केट में लिस्ट हो जाते हैं उतने ही शेयर रहते हैं, उसके बाद थोड़ी आते हैं। शेयर का प्राइस बढ़ेगा मतलब दोस्तों कंपनी की जो वैल्यू है, मार्केट कैप है, वो बढ़ रहा है, जिसके लिए कंपनी का मार्केट शेयर बढ़ रहा है। अब कंपनी को दोस्तों बोनस देना है तो बोनस कैसे देगी? सबसे पहले वो बाय बैक लेगी, बाय बैक देके वो शेयर अपने पास लेगी, फिर वो बोनस के रूप में शेयर होल्डर को देगी, ठीक है। तो यहाँ पर 12 JANUARY को क्या दोस्तों इन्होंने मीटिंग रखी है, जिस दिन ये अपने ए, रिजल्ट भी शो करने वाली है, मतलब 4 दिन में हमें पता चलेगा कि बायबैक के लिए अप्रूवल मिल रहा है या नहीं, ठीक है। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम देखिए ये होती है कि अभी आपने देखा अड़तीस सौ रुपये के आसपास stock का प्राइस है, साढ़े अड़तीस सौ। यहाँ से दस परसेंट के डिस्काउंट पे वो बायबैक देगी या बीस परसेंट, दस परसेंट मतलब आराम से आप मान के चलिए साढ़े तीन सौ चार सौ रुपये का, ठीक है। तो यहाँ से मतलब बयालीस सौ तिरतालीस सौ रुपये का वो बायबैक दे देगी, ठीक है, बायबैक देगी वो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि शेयर, बहुत सारे शेयर होल्डर ऐसे रहेंगे जो बायबैक में अप्लाई करेंगे, ठीक है। मेरा मानना है कि दोस्तों बिल्कुल ना करें, क्योंकि चार दस परसेंट के डिस्काउंट पे आप अगर शेयर को बायबैक कर रहे हो तो कोई मतलब ही नहीं है फिर इन्वेस्टमेंट करने का। आपने एक लॉन्ग टर्म के पर्पज से इन्वेस्टमेंट किया। हाँ, अगर कोई स्विंग ट्रेडर्स है या शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स है दोस्तों, वो डेफिनेटली अप्लाई कर सकता है, क्योंकि देखिए शेयर तो बेसिक भाग के जगह पे आ जाता है। आप, अभी आपने देखा होगा इन्फोसिस का, इन्फोसिस, हाँ, इन्फोसिस का प्राइस कहाँ पर था, तेरह सौ, साढ़े तेरह सौ, सत्रह सौ पचास रुपये का उन्होंने बायबैक रखा था, stock भाग भाग के सत्रह सौ पचास वैसे ही आ गया था, ठीक है। तो बायबैक में देने का मतलब क्या है, ओपन मार्केट में क्या करिए, सेल करिए ना, ठीक है, चलो ठीक है, बायबैक में भी दे रहे कोई दिक्कत नहीं, ये एक अलग सब रीजन हो गया। अब इसमें लॉस कैसे होगा? लॉस दोस्तों ऐसे होता है कि बहुत इतने इंटेलिजेंट, अ, माइंडेड खोपड़ी वाले इन्वेस्टर होते हैं, रिटेल इन्वेस्टर, जो लोन लेके आ जाते हैं पैसे, क्योंकि सबको पता है कि बायबैक अगर दस परसेंट पे मिल रहा है, बीस परसेंट पे मिल रहा है, तो शेयर तो वहाँ तक भाग के आ ही जाएगा, ठीक है, वहाँ तक भाग के आ जाएगा। और वो क्या करते हैं कि अच्छे अच्छे क्वांटिटी उठा लेते हैं और बायबैक में अप्लाई करते हैं। बायबैक भी दोस्तों आईपीओ जैसा होता है, बायबैक भी आईपीओ जैसा होता है। बायबैक में अप्लाई किया, मिला तो ठीक है, नहीं मिला तो दोस्तों क्या होगा, फिर आपको शेयर ओपन मार्केट में बेचना पड़ेगा। अगर मान लीजिए SHARE BUYBACK के प्राइस को टेस्ट करने के बाद अगर फिर गिर गया तो आपकी कंडीशन बेकार से भी बेकार हो सकती है। क्यों? क्योंकि आपने लोन का पैसा लगाया है। इन्फोसिस के साथ भी वही हुआ था, सत्रह सौ पचास आया, stock ने टेस्ट किया, क्योंकि डेली बेसिस पे बायबैक हो रहे थे, मतलब शेयर खरीदे जा रहे थे ओपन मार्केट में ही, ठीक है, इन्वेस्टर से जो अप्लाई कर रहा था, जितने भी इन्वेस्टर अप्लाई कर रहे थे उनको मिल रहा था, और उसमें से कोई को मिल रहा था, कोई को नहीं मिल रहा था, ठीक है। और इस, इसने सत्रह सौ पचास इन्फोसिस ने जैसे टेस्ट किया, stock धड़ाम से नीचे आ गया, ठीक है, लगभग सौ से डेढ़ सौ पॉइंट नीचे आ गया था। आप खुद ही जाके चेक कर सकते हो पूरा उसका हिस्ट्री। अभी लगभग दो महीने पहले की बात है जब मार्केट में अच्छी बूम रैली थी, ठीक है। ये है बायबैक का मतलब। तो ऐसे में दोस्तों मैं यही बोलूँगा कि सबसे पहले कि जो उधार पैसा डालेंगे मार्केट में, ठीक है, उनको तो हमेशा लॉस होगा, ये मैं बोलना चाह रहा हूँ। हाँ, किसी की अगर किस्मत रहेगी तो वो प्रॉफिट निकाल लेगा, अदरवाइज दोस्तों सबको लॉस होता ही है, क्योंकि किस्मत उस समय तो बेकार रहती, तभी तो आपने लोन लिया हुआ पैसा मार्केट में डाला है, फिर आपको अप्लाई करा है आपने तो आपको कैसे मिल जाएगा, क्योंकि आपकी किस्मत तो वैसे ही ख़राब है। तो जिसके लिए मैं यही बोलूँगा कि बायबैक में अप्लाई नहीं भी करे तो कोई दिक्कत नहीं। क्यों?
क्योंकि stock में तो वैसे ही अब रैली आने वाली है और 10% से 15% से लेके 20% तक तो वो BUYBACK देते ही हैं। तो आराम से दोस्तों आप मान लीजिए कि चौवालीस सौ पैंतालीस सौ के बीच में ही अपने को एक BUYBACK देखने को मिल सकता है TCS का। अभी तो खैर ये न्यूज़ सामने आई है, ये प्रपोजल रखा जाएगा, प्रपोजल पे अप्रूवल मिल रहा है या नहीं मिल रहा है ये भी देखने वाली बात होने वाली है। और क्वार्टर थर्ड के सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जो एक्सेंचर ने, जो दोस्तों सब दुनिया की सबसे बड़ी आईटी कंपनी है यूएस की, उसने क्वार्टर फर्स्ट के नंबर इतने शानदार शो किए, तो आप यही देखने वाली रहेगी कि क्वार्टर थर्ड में, ठीक है, जो TCS जो आईटी कंपनी की लीडर है, ठीक है, हमारे ग्लोबली मार्केट में भी आप बोल सकते हो, हमारे देश में भी बोल सकते हो, ठीक है, वो क्वार्टर थर्ड के नंबर कैसे शो कर रही है, ये सबसे बड़ा एक रीज़न हमारे सामने रहने वाला है। तो उसके अकॉर्डिंग भी एक मोमेंटम, एक इन्वेस्टमेंट का प्लान जैसा भी वो हम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो परफॉर्मेंस है। चलिए रिटर्न भी आपको दिखा देता हूँ कैसा दिया है इन TCS ने अभी तक। अब यहाँ पर भी आप देख सकते हो एक घंटे पहले से ही न्यूज़ पब्लिश होना चालू हुई लाइफ मिंट के साइड पे, money control, the economic time की द हिंदू न्यूज़ के ऊपर, मतलब देखा जाए तो सब दूर यही न्यूज़ दिख रही है। stock में भी आज अच्छी खासी रैली देखने को मिली, मंडे को हो सकता है कि और अच्छी खासी रैली देखने को मिले। लास्ट पाँच दिन में stock ने दो परसेंट की तेज़ी दिखाई है, एक महीने में छः परसेंट की, छः महीने में अठारह परसेंट की, लास्ट एक साल में तेईस परसेंट की, लास्ट पाँच साल में देखेंगे दो सौ तैंतालीस परसेंट की तेज़ी। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस अगर आप देखेंगे तो कंपनी मार्केट में काफ़ी पुरानी है, इतना डिविडेंड, इतना बोनस दिया इन्होंने कि दोस्तों ये इकतीस सौ है ना, ये तो इकतीस हज़ार होना था, ये इकतीस लाख होना था, या तीन लाख दस हज़ार होना था, तो मजा आती। खैर कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, वो तो पोर्टफोलियो में पता चलता है, जिन्होंने अभी तक जितनी भी बार इसने बोनस दिया सबका फ़ायदा उठाया, जितने बार भी डिविडेंड दिया सबका फ़ायदा उठाया, उनको दोस्तों काफ़ी अच्छा उनको परफॉर्मेंस अभी मिल रहा होगा। उनको BUYBACK से कोई मतलब नहीं कि उनके उनके पास शेयर इतने हो गए, जिसके पास ज़्यादा शेयर है दोस्तों, ज़्यादा क्वांटिटी में, वो BUYBACK में दे सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों जिसके पास नहीं है अगर वो खुद ही दे देगा तो फिर अगर मान लीजिए कि शेयर डिस्काउंट पे मिल गया और फिर उसके मान लीजिए दो महीने बाद ही stock पाँच हज़ार सात हज़ार आ गया, तो फिर तो वो वहाँ बैठ के रोने वाला है। तो ये दिक्कत सामने आती है दोस्तों, जिसके लिए मैं तो यही बोलूँगा कि हाँ वो खैर मैं तो अब कुछ बोलने वाला नहीं, मैंने जितना बोल दिया था मैंने बता दिया आपको, अपडेट देने का काम था, बाकी जो भी काम है वो आप लोगों को, आपको देना नहीं देना वो आपका पैसा है, ठीक है। हमारा अपडेट देने का काम था कि लॉस कैसे होगा, अप्लाई करे या ना करे, ये भी मैंने बता दिया कि अप्लाई क्यों करें, ठीक है, लॉस कैसे होगा ये भी मैंने बता दिया है, ठीक है। अब बाकी आप लोगों के ऊपर है। तो ये था अपडेशन ये, और बाकी फंडामेंटल कंडीशन तो कंपनी के आपको पता है, क्वार्टर थर्ड को देख के और पता चल जाएगी कि कैसी हमें देखने को मिली है, ठीक है। तो ये वीडियो था दोस्तों आप लोगों के लिए। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।